तो hello my dear students, welcome back to Unacademy. कैसे हैं बेटा आप लोग, कैसे चल रहा आपके स्टडी my dear students? मेरे प्यारे बच्चों नमस्कार, नमस्ते, जय श्री राम, राधे राधे, जय श्री कृष्ण, अस्सलाम वालेकुम, जय जिनेंद्र, आदाब और राम राम मेरे प्यारे बच्चों, राम राम। सो बेटा आज का अपना ये जो टॉपिक मैं आपको बताने वाला हूँ बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। आज अपन स्टडी करने वाले हैं बेटा rc circuit के बारे में, और rc circuit में भी यदि कोई Complex RC circuit आ जाए तो उसको क्वेश्चन में कैसे सॉल्व करेंगे, तो उसका अपन सुपर ट्रिक सीखने वाले हैं, ठीक है। सो आज अपना सुपर ट्रिक के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ बच्चों, super trick of rc circuit, ठीक है। तो मुझे तो आप पहचानते होंगे मेरे प्यारे बच्चों, आपका प्यारा Rajiv Kumar Soni सर, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट बातें बता दूं बेटा, कुछ बैचेस जैसे कि Unacademy का Unacademy आपका, आपका सबसे बेस्ट फ्रेंड है। ऐसा क्यों? क्योंकि बेटा Unacademy प्रत्येक वीक में नए नए बैचेस लॉन्च हो रहे हैं। जैसे ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ सितंबर को एक नया बैच लॉन्च हो चुका है, ये टॉप एडुकेटर है, और इसके बाद भी बहुत सारे बैचेस लॉन्च हो चुके हैं, ठीक है। सो आप जल्दी से जल्दी Subscription लीजिए बेटा और अपनी स्टडी को आगे बढ़ाइए। यस, कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताऊं बेटा आपको, तो प्लस Subscription के बारे में आपको बता देता हूं बेटा कि इसके अंदर में यदि आप प्लस Subscription लेते हैं तो इसके अंदर में बेटा इंडिया के टॉप एडुकेटर आपको मिलते हैं बच्चे, ठीक है। इनके साथ आपका लाइव इंटरैक्टिव लेक्चर होगा, लाइव इंटरैक्टिव क्लासेज हो सकती है, लाइव टेस्ट होगा, क्विजेज होंगे, स्ट्रक्चर्ड कोर्स और पीडीएफ फाइल आपको प्रोवाइड कराया जाता है, ठीक है। तो ये बेटा क्या हुआ, ये आपका प्लस Subscription के अंदर में आ गया। प्लस Subscription के बारे में बता दूं बच्चे, तो ये प्लस Subscription का लिमिटेड टाइम ऑफर चल रहा है। 24 मंथ का Subscription प्राइस, 18 मंथ का, 12 मंथ का Subscription प्राइस काफ़ी ही, 6 मंथ का Subscription प्राइस आप देखिए तो काफ़ी ही नॉमिनल है बच्चे। ये काफ़ी जल्दी लिमिटेड टाइम ऑफर चल रहा है बच्चे, आप जल्दी से जल्दी इसको अवेल कर लीजिए। और यदि आप इस पे RKSONI सर का रेफरल कोड लगाते हो तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिलता है। यस, अब आपके सपनों को उड़ान देने के लिए Unacademy आ चुका है आपके फाइनेंशियल असिस्टेंस को भी प्रोवाइड करने। यदि आपके पास कोई फाइनेंशियल क्राइसिस है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, तो बेटा आप फाइनेंशियल असिस्टेंस ले सकते हैं, या ये गिवन कॉन्टैक्ट नंबर है, Monday to Saturday ten to seven P M पे कॉल करके आप यहाँ से असिस्टेंस ले सकते हैं। Got it? चलिए कुछ और बातें बता दूं बच्चे, आइकॉनिक Subscription के अंदर है बच्चे live one to one live mentorship आपको प्रोवाइड कराया जाता है। 24 मंथ का Subscription, 18 मंथ का Subscription, 12 मंथ का Subscription प्राइस आप देखिए तो काफी नॉमिनल प्राइस है। इसके बाद भी यदि आप बच्चे RKSONI सर का रेफरल कोड लगाते हो तो आपको और भी मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाता है इसके ऊपर, ठीक है। तो इस चीज को आप ध्यान रखिएगा। चलिए, तो आज अपन स्टडी करने वाले हैं rc circuit के बारे में, तो यही बातें मैं आपको अभी बताऊंगा और एक एक चीज को मैं आज आपको लिख के पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। सो अपन rc circuit में यदि कोई एक Complex सर्किट आ जाता है तो उसके सर्किट को हम कैसे सॉल्व करेंगे ये मैं आपको सिखाऊंगा। सर्किट को मैं शॉर्ट में सीकेटी लिखूंगा, ठीक है।
तो rc circuit जनरली आप जानते हो बच्चे कि आ, एक कैपेसिटर के बात अपन बात करें बेटा, तो capacitor T equals to zero पे शॉर्ट सर्किट वायर की तरफ बिहेव करता है, टी इक्वल्स टू इन्फिनिटी पे ओपन सर्किट वायर की तरफ बिहेव करता है। और जब हम ट्रांजिशन स्टेट की बात करते हैं, टी इक्वल्स टू जीरो और टी इक्वल्स टू इन्फिनिटी के बीच की बात करते हैं, ट्रांजिशन स्टेट की बात करते हैं, तो ट्रांजिशन स्टेट के केस में हम जानते हैं, ट्रांजिशन स्टेट के केस में हम जानते हैं, जैसे मान लीजिए कि मैं आपको एक सिंपल सा केस आपके सामने पेश करता हूँ। मान लीजिए कोई एक बैटरी है, ये कोई एक आपका रजिस्टर है, और यहाँ पे बेटा मैंने एक डाल दिया कोई कैपेसिटर, ठीक है, और मैंने इसका कैपेसिटेंस दे दिया सी, इसका रेजिस्टेंस है आर। मैं पूछूं कि इसके ऊपर चार्ज कितना आ रहा है ट्रांजिशन स्टेट पे, what do you mean by transition state? In between t equals to zero to t equals to infinity, any time t पे इसके ऊपर चार्ज कितना आता है उसकी बात करें बेटा, तो that is Q is equals to हो जाता है बेटा Q naught under bracket one minus e raise to power minus t upon tau, ठीक है। ये फॉर्मूला आप जानते होंगे, यहाँ तक की चीज़ें तो आप पहले पढ़े भी होंगे और आपको ये चीज़ें जरूर पता होगा, यहाँ तक की चीज़ आप पढ़े होंगे और ये चीज़ आपको जरूर पता होगा। मेरा काम ये बताना नहीं, इससे भी ऊपर की बातें बताने का है। अभी मैं इस ऊपर की बातें आपके साथ साझा करूँगा, बताऊँगा तो आपको और ज़्यादा मज़ा आएगा। यहाँ पे मैं बता दूं बेटा क्यू नॉट क्या होता है, स्टेडी स्टेट चार्ज, मतलब कि टी इक्वल्स टू इन्फिनिटी पे जो चार्ज इस कैपेसिटर के ऊपर आ जाए, या जब कैपेसिटर कंप्लीटली चार्ज हो जाता है तो उस समय जो इसके ऊपर चार्ज आता है कैपेसिटर के ऊपर, उसी को अपन क्यू नॉट से करते हैं, and that is equals to C into V, ये सी इंटू वी के बराबर यहाँ पे हो जाता है फॉर दिस पर्टिकुलर केस की मैं बात। और यदि टाउ की हम बात करें बेटा, यदि टाइम कांस्टेंट की बात करें बेटा, तो ये टाउ जो होता है, ये टाउ जो होता है दैट इज इक्वल्स टू हो जाता है आर सी। टाउ की वैल्यू कितना होता है बेटा, आर सी के बराबर होता है, तो ये tau is equals to R C आप काफ़ी अच्छे से बात को जानते हो। तो ये जब इसके क्वेश्चंस आ जाएं कि टी इक्वल्स टू किस टाइम पे आपके आपसे चार्ज पूछा जाए कैपेसिटर के ऊपर, तो बड़े आसानी तरीके से इस कॉन्सेप्ट का आप इस्तेमाल करके आप क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे और निकाल दोगे। <clears throat> लेकिन मैं आपसे एक ऐसा सिनेरियो क्रिएट करता हूं आपके सामने, जरा ये केस देखिए। मान लीजिए बेटा कि अपन एक ऐसा कोई एक सेल ले लेते हैं, ये कोई एक रजिस्टर लेते हैं आर वन, यहाँ पे एक और कोई रजिस्टर हम देते हैं बेटा आर टू, और हम इसके पैरेलल में एक लगा देते हैं कैपेसिटर। अब जैसे कि मैं आपसे देखूं, मान लीजिए इसके कैपेसिटर, मैं आपसे पूछ दूं कि what is the charge on capacitor C at transient time या ट्रांजिशन स्टेट में, या मैं ये बोलूं कि एट एनी टाइम टी, मतलब वो time in between t equals to zero t equals to infinity के बीच का, मतलब किसी रैंडम टी टाइम पे चार्ज किया, तो कैसे निकालेंगे? जैसे मैं क्वेश्चन में लिख ही देता हूं, find charge on capacitor at t equals to t, ठीक है, equals to time t, uh, t does not equals to 0 और t does not equals to in, मतलब ट्रांजिशन टाइम के, ट्रांजिएंट टाइम की बात मैं बोल दूं। इस चीज को ध्यान से देखिए। तो इस टाइम पे हम इस पे चार्ज निकालने जा रहे हैं। अब ये प्रश्न आपके सामने आ चुका, मान लीजिए इसका वोल्टेज भी है। नॉर्मली यदि मैं बात करूं बेटा, नॉर्मली यदि आपके साथ ही मैं आपके साथ मैं बात करना पसंद करूं तो नॉर्मली यदि एक ऐसा एक कैपेसिटर और एक रजिस्टर सीरीज में होता तो मैं ये लगा देता और क्वेश्चन सॉल्व कर लेता। बट यहाँ पे ये समस्या आ गई कि दो रेजिस्टेंस है और वो भी इसके साथ एक कैपेसिटर सीरीज में नहीं पैरेलल में है, तो फिर कैसे इस टाइप के क्वेश्चन। तो इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने का मैं आपको एक शॉर्ट तरीका सिखाऊंगा, एक सुपर ट्रिक मैं इसको बोल सकता हूँ, एक सुपर ट्रिक आपको सिखाऊंगा बेटा। तो चलिए मैं इसका सॉल्यूशन करके आपको दिखाता हूँ उस सुपर ट्रिक का। उस सुपर ट्रिक को मैं स्पेस, स्टेप वाइज लिखूंगा, स्पेशली मैं इसको स्टेप वाइज लिख लिख के आपको समझाऊंगा अभी, जिससे कि आपको चीज़ें समझ में आ जाए। तो सबसे पहले मैं स्टेप नंबर वन लिखूंगा बेटा, और स्टेप नंबर वन लिख करके और आपको समझाते हुए चलूंगा। स्टेप नंबर वन क्या कहता है बेटा कि हम सबसे सीधे सीधे क्या काम करेंगे। सबसे पहले हम क्या काम करेंगे कि कैपेसिटर को बना दो बेटा ओपन सर्किट। कैपेसिटर को क्या कर दो बेटा, ओपन सर्किट। और जो पोटेंशियल डिफरेंस है या जो सेल है या जो बैटरी हम लगा रहे हैं उसको कर दो बेटा शॉर्ट सर्किट, शॉर्ट सर्किट। और इस बात को ध्यान में रखते हुए आपको एक नया सर्किट ड्रॉ करना है। Draw a new circuit, draw a new circuit with above condition. ये जो ऊपर वाला कंडीशन मैंने जो आपके सामने पेश किया है, कैपेसिटर को ओपन कर दीजिए, वोल्टेज को शॉर्ट कर दीजिए। चलिए यही मैं करने जा रहा हूं। तो इसका एक सर्किट डायग्राम ड्रॉ कर लेता हूं मैं। बैटरी को मैंने शॉर्ट सर्किट कर दिया, रजिस्टर जैसे था वैसे रहने दिया क्योंकि रजिस्टर के बारे में मुझसे कुछ कहा नहीं गया है क्वेश्चन में, आ, स्टेप में। तो जैसे रजिस्टर के बारे में जो है उसको एज इट इज छोड़ दिए और कैपेसिटर को मैंने कर दिया ओपन सर्किट। कैपेसिटर को मैंने निकाल करके फेंक दिया, ओपन कर दिया। अब ये मेरा जो ड्रॉ करने के लिए मुझसे बोला गया था वो मैं ड्रॉ कर दिया, जो भी मुझसे ड्रॉ करने के लिए बोला गया था वो मैंने ड्रॉ कर दिया। अब स्टेप नंबर टू, स्टेप नंबर टू में आपको क्या करना है, स्टेप नंबर टू में क्या करना है बेटा आपको कि इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है इस ए बी टर्मिनल का अबाउट। जो भी कैपेसिटर हटा के आप वहां पे ए बी टर्मिनल लिखे थे उसके अबाउट आप इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाल लीजिए। Find equivalent resistance, equivalent resistance about A B. इस ए बी के अबाउट इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आप निकाल लीजिए। तो भाई हम इसके अबाउट इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालने का प्रयास करते हैं तो देखिए क्या होता है। ये ए है, ये भी टर्मिनल ए, ये भी टर्मिनल ए, ये बी है, बी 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 बी। तो ये रजिस्टर आर वन किसके बीच में, ए बी के बीच में, ये किसके बीच में, ए बी के बीच में, यानी कि ये दोनों हो गए पैरेलल कॉम्बिनेशन, यानी कि ये दोनों हो गए पैरेलल कॉम्बिनेशन में। ये हो गया बेटा आपका आर वन, ये हो गया बेटा आपका are to और ये हो गए आपके टर्मिनल। तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में हो गए तो इनका आर इक्विवेलेंट कितना हो गया, that is equals to R one R two divided by R one plus R two. अब कोई बच्चा मुझसे, कोई मेधावी छात्र, कोई इंटेलिजेंट बच्चा मुझसे पूछ सकता है कि सर जरूरी तो नहीं है कि हमेशा पैरेलल में आ गया, कोई दूसरा केस आ गया, तो बेटा उसका पूरा इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाल लो आप। इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आपको निकालने आता है, आप उस चीज़ को निकाल लीजिए, सिंपल सा बात है, उसके रेजिस्टेंस को आप निकाल लीजिए, सीधा सीधा बात ये। अब स्टेप नंबर थर्ड हम क्या करेंगे, ये चीज़ मैं आपके साथ बताने वाला हूँ। स्टेप नंबर थर्ड में हम क्या करेंगे बेटा कि ये जो सर्किट हम ड्रॉ किए, ये जो सर्किट जिसका मुझे चार्ज निकालना है कैपेसिटर के ऊपर, इसमें मैं वही वाला फॉर्मूला इस्तेमाल करूंगा जो पहले मैं फॉर्मूला यहाँ पे लिखा था इस केस के लिए। Q is equals to Q naught under bracket one minus e raised to power minus t upon tau, tau is equals to R C हुआ करता था। सेम वैसा ही फार्मूला मैं यहाँ लिखूंगा। तो मैं स्टेप नंबर थर्ड पे चलता हूँ और आपको चीज़ें समझाने का प्रयास करता हूँ। स्टेप नंबर थर्ड में मैं, और जी जरा आप अच्छे से समझने का प्रयास कीजिएगा तो मज़ा आ जाएगा। स्टेप नंबर थर्ड में हमें क्या करना है बेटा कि अब जो हमारा टाउ जो हुआ करता था, अब उस टाउ के जगह पे बेटा आपको क्या लिखना है, जो आर हुआ करता था उसके जगह पे आर इक्विवेलेंट निकाल लिखना है, आर इक्विवेलेंट इंटू ये आपका हो गया टाउ का।
और जो फार्मूला वहां पे था उसी फार्मूला का आप लिख दीजिए। तो क्यू is equals to क्या था बेटा, क्यू is equals to क्या था बेटा, यदि आपको याद आ रहा हो तो मैं याद दिलाता हूँ। Q is equals to Q naught, Q is equals to Q naught, but यहाँ मैं कैपिटल क्यू लिखता हूँ, under bracket one minus e raise to power minus T tau. भाई टाउ का तो काम यहाँ पे हो चुका है। अब किसी भी तरीके से आप इस क्यू के वैल्यू को निकाल लीजिए तो अपना सारा का सारा काम खत्म हो जाएगा और हम लोग जिसके इंतजार में थे वो वैल्यू हमारे पास आ जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, चलो मैं बैकग्राउंड के पीछे आ, सबसे फर्स्ट पिक्चर में चलता हूँ। ये चार्ज क्यू नॉट क्या होता, ये वह चार्ज होता था बच्चे जब ये कैपेसिटर कंप्लीटली चार्ज हो जाता था, यानी कि ये क्यू नॉट जो था, ये क्यू नॉट क्या था, स्टीडी स्टेट चार्ज था, स्टीडी स्टेट चार्ज था। तो ठीक यही काम हम यहाँ पे भी करेंगे बेटा, हम ये से भी हम बोल देंगे कि ये भी क्या है, स्टीडी स्टेट चार्ज है, steady state charge of capacitor. Steady state मतलब जब कैपेसिटर कंप्लीटली चार्ज हो चुका, कैपेसिटर क्या हो चुका, फुली चार्ज हो चुका। यार ये तो बड़ा विचित्र बात आ गया कि अब ये जो सर्किट दिया हुआ था हमारे पास, अब उस सर्किट को जरा एक बार और फिर मैं यहाँ ड्रॉ करके आपको दिखा दूं। ये R1, ये R2 और ये कैपेसिटर। तो भाई इस कैपेसिटर के ऊपर स्टीडी स्टेट चार्ज कितना होगा, अब ये निकालना हमारे लिए बड़ा मुश्किल की बात हो गई, बड़ी मुश्किल की बात हो गई बेटा कि इस चार्ज की वैल्यू को हम कैसे निकालेंगे। तो चलिए मैं आपको सिखाता हूँ। ऑलरेडी ये चीज़ आप सीख चुके हो कि किसी भी कैपेसिटर के ऊपर टी इक्वल्स टू इन्फिनिटी पे चार्ज कितना होता है, उसी चार्ज को अपन स्टेडी स्टेट चार्ज बोलते हैं। ये ऑलरेडी आप पढ़े भी होंगे, लेकिन मैं आपको स्टेप नंबर फोर में इसको सिखा देता हूँ। स्टेप नंबर फोर में इस चीज़ को निकालना सिखा देता हूँ। तो सीधा सीधा देखिए बच्चे, यदि मैं इस पॉइंट का नाम दे दूँ, मैं इंक चेंज कर लेता हूँ, इस पॉइंट का नाम यदि दे दूँ बेटा मैं P, तो ये पॉइंट भी होगा P। इसका नाम दे दूँ बेटा मैं T, तो ये भी हो जाएगा T। तो इससे क्या पता चल रहा है बेटा कि ये रजिस्टर्ड R2 और ये C दोनों क्या है बच्चे, पैरेलल कॉम्बिनेशन। दोनों क्या है बेटा, पैरेलल कॉम्बिनेशन। और चूंकि हम बात कर रहे हैं स्टीडी स्टेट चार्ज का, तो यानी कि T इक्वल्स टू इन्फिनिटी पे इसके ऊपर अब कोई चार्ज, मतलब T इक्वल्स टू इन्फिनिटी मैं बोलूं या ऐसा बोलूं कि जब ये चार्ज कंप्लीटली चार्ज हो चुका हो, जब ये कैपेसिटर फुली चार्ज हो चुका होगा, तो कोई भी यहाँ से चार्ज नहीं आ रहा होगा।
तो यानी कि जो भी करंट यहां से चल रहे होंगे वो करंट यहां से जा करके ऐसे पहुंच रहे होंगे, यहां से ऐसे निकल जा रहे होंगे और यहां से निकल करके ऐसे सर्किट के जा रहे होंगे। यहाँ पे कोई करंट इसमें होगा नहीं क्योंकि ये कंप्लीटली चार्ज हो चुका। तो मुझे इसके अबाउट का यदि किसी भी तरीके से किसी इंटेलिजेंट बच्चे ने मुझसे बोला कि महाशय आप इसके अबाउट आप पोटेंशियल डिफरेंस निकाल लीजिए, इसके बाद पोटेंशियल डिफरेंस निकाल लीजिए तो अपना सारा काम हो जाएगा। ये पोटेंशियल डिफरेंस निकला तो हम कैपेसिटेंस से मल्टीप्लाई करके और हम निकाल सकते हैं इसके ऊपर कितना चार्ज है। मैंने बोला बात तो बिल्कुल सही है। तो फिर उसने बोला कि सर आप ध्यान से देखिए तो ये दोनों R2 और कैपेसिटर सीरीज कॉम्बिनेशन नहीं पैरेलल कॉम्बिनेशन में है, और पैरेलल कॉम्बिनेशन में पोटेंशियल सेम होता है। इसका मतलब कि जो पोटेंशियल डिफरेंस इस R2 के अबाउट होगा वही पोटेंशियल डिफरेंस इस PT के अबाउट होगा। तो हमारा परम संकल्प है कि हम निकालें potential difference about this resistor R2 या क्रॉस दिस रेजिस्टर R2। तो चलिए कैसे निकालेंगे? तो भाई हम यदि यहां से करंट की वैल्यू निकाल दें तो करंट की वैल्यू आ जाने के बाद इस रेजिस्टर R2 से मल्टीप्लाई करते हैं इसके इसका पोटेंशियल डिफरेंस आ जाएगा। तो इसमें करंट कितना हो जाएगा बच्चे, ये करंट हो जाएगा V divided by R1 plus R2। तो यदि हम पोटेंशियल डिफरेंस की बात करें, पोटेंशियल डिफरेंस की बात करें बेटा PT पॉइंट के अबाउट, तो ये कितना हो जाएगा I into R two. तो I कितना है बेटा V divided by R one plus R two है। तो ये V divided by R one plus R two डाल दीजिए, इंटू डाल दीजिए R2। तो ये हो गया बेटा आपका क्या पोटेंशियल डिफरेंस, किसके अबाउट, इस PT के अबाउट। अरे यार यही तो कैपेसिटर के क्रॉस भी पोटेंशियल डिफरेंस होगा, बिल्कुल यही होगा। तो अब हम क्या करें बेटा कि अब हम क्या कर सकते हैं, चार्ज ऑन कैपेसिटर लिख सकते हैं, that is Q is equal to C into delta V P T, मतलब potential difference about this point P. तो बेटा इसको आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, यानी Q is equal to क्या होगा बच्चे, C V R two divided by R one plus R two, और ये हो गया प्यारे आपका चार्ज क्यू। खत्म सवाल। अब इसको आप असेंबल कर दीजिए। मान लीजिए कि ये इक्वेशन नंबर वन था, ये इक्वेशन नंबर, ये इक्वेशन नंबर वन था, इसको आप इक्वेशन टू बोल दीजिए। इस रेजिस्टेंस का वैल्यू निकाल ही चुके थे, इसको आप इक्वेशन नंबर टू बोल दीजिए। तो अब हम क्या करते हैं बच्चे, इसको आप यदि इक्वेशन नंबर थर्ड बोल दीजिए, तो मैं क्या लिख सकता हूँ, from one two three, from one two three मैं नेक्स्ट पेज पर चला जाता हूँ, लिख देता हूँ फ्रॉम वन टू एंड थ्री। क्या लिख सकता हूँ बेटा, Q is equals to Q naught के जगह क्या लिख सकता हूँ, C V R two divided by R one plus R two.
यही था ना बेटा, C V R two divided by R one plus R two under bracket under bracket one minus e raise to power minus T upon tau. Tau के जगह पे क्या आर सी, तो यहाँ डायरेक्ट लिख दो आर इक्विवेलेंट इन सी, खत्म सवाल। अब आर इक्विवेलेंट तो यार आपको निकालने आता है, ये मत पूछना कि सर आर इक्विवेलेंट क्या होगा, आर इक्विवेलेंट निकालने आपको आता है और मैं ऑलरेडी आपको निकाल के दिखा भी दिया हूँ इस पार्टिकुलर केस के लिए। तो ये हो गया बेटा इस ट्रांजिशन स्टेट पे, ट्रांजिशन स्टेट पे चार्ज ऑन दैट कैपेसिटी, ठीक है। तो होपफुली बेटा मैंने जो कुछ भी कॉन्सेप्ट आपको पढ़ाने का प्रयास किया, ये कितना आ, खतरनाक क्वेश्चन था। यदि इसको अपन दूसरे मेथड से सॉल्व करते तो के वी एल के सी एल इसमें लगाते और के वी एल के सी एल लगा करके एक लंबा चौड़ा मुझे मैथमेटिक्स करना पड़ता, दो तीन जगह दो तीन इक्वेशन सॉल्व करने पड़ते, तब जा करके मैं क्वेश्चन को सॉल्व कर पाता, ठीक है। लेकिन उससे ये आसान तरीका एक हुआ, ठीक है। तो इस तरीके को आप अच्छे से अपने अंदर समझ लीजिएगा और फिर हम लोग मिलेंगे बच्चे नेक्स्ट लेक्चर के टाइम पे और मिल करके आपके रिमेनिंग कॉन्सेप्ट को भी अपन बूस्ट करेंगे, ठीक है बेटा। चलिए तो कुछ इंपॉर्टेंट बातें बता दूं। Unacademy का ब्रांडेड नोट्स का माहौल चल रहा है भाई, Unacademy का ब्रांडेड नोट्स का माहौल चल रहा है बेटा, जिसमें ये Unacademy का ब्रांडेड नोट्स काफ़ी वंडरफुल, इंटरेस्टिंग और वेरी अट्रैक्टिव है, काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है। ये रिव्यूड किया गया टॉप स्टूडेंट के द्वारा, टॉप रैंकर स्टूडेंट के द्वारा, क्यूरेटेड बाय टॉप फैकल्टीज, ये टॉप फैकल्टीज के असेंबल असेंबली से बना हुआ है बच्चे, और इसे आप किसी भी टाइम पे एक्सेस कर सकते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग, काफ़ी बढ़िया है बेटा, ठीक है। यस, यदि आप आइकॉनिक Subscription लेते हो बेटा तो आइकॉनिक Subscription के लर्नर को ये पूरा ब्रांडेड नोट्स, Unacademy का ब्रांडेड नोट्स आपके डोर स्टेप पे डिलीवर कराया जाता है। और यदि आप प्लस Subscription लेते हो बेटा तो इसका ये आपको बच्चे आपको प्रोवाइड कराया जाता है आपके ऐप के अंदर में, ठीक है। लेकिन ये केवल और केवल वैलिड है ट्वेल्व मंथ, एटीन मंथ और ट्वेंटी फोर मंथ Subscription लेने वाले स्टूडेंट के लिए ही, ठीक है। तो इसे one of the most important point कि बेटा कॉम्बो पैक चल रहा है, जैसे आप बोर्ड के लिए लेना चाहते हो, इलेवन ट्वेल्व के लिए, या सीबीएसई बोर्ड या neet के लिए लेना चाहते हो, या आइकॉनिक और प्लस लेना चाहते हो बोर्ड और सीबीएस बोर्ड और अपने neet preparation के लिए, या आईआईटी के लिए और neet के लिए कॉम्बो पैक लेना चाहते हो, या यूपी बोर्ड और महाराष्ट्र बोर्ड का neet के साथ आप कॉम्बो पैक लेना चाहते हो, ठीक है। तो ये सारे पैक बच्चे आपके पास मिल सकते हैं और इसमें एक्साइटिंग ट्वेंटी परसेंट का ऑफर, ट्वेंटी परसेंट का एक्साइटिंग ऑफर चल रहा है, तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा बच्चे, ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट। और प्लस आप RKSONI सर का रेफरल कोड लगाते हो तो आपको और मैक्स की संभावनाएं बनती है, ठीक है बेटा। India's biggest weekly scholarship test होता है NEET एस्पायरेंट्स के लिए, जिसमें आपको अप टू फोर करोड़ तक का बेनिफिट मिलने का चांस होता है बेटा, ठीक है। आ, ये Unacademy कॉम्बैट मतलब NEET कॉम्बैट के नाम से बेटा पेपर होता है। प्रत्येक मंडे, प्रत्येक एवरी संडे को ग्यारह बजे से ये होता है बच्चे। और ये यदि पेपर को अनलॉक करना होगा तो RKSONI सर का आप रेफरल कोड लगा लेना, पेपर को अनलॉक कर लेना। वन टू थर्ड रैंक वाले स्टूडेंट को वन ईयर का Subscription फ्री मिल रहा है, फोर टू टेंथ रैंक वाले को सेवेंटी फाइव परसेंट का स्कॉलरशिप, इलेवन टू फिफ्टी रैंक वाले को फिफ्टी परसेंट स्कॉलरशिप और fifty one to one fifty rank वाले स्टूडेंट को ट्वेंटी फाइव परसेंट का स्कॉलरशिप। ठीक है, तो इसे आप ध्यान रखिएगा बेटा। पेपर तो दे ही देना चाहिए, पेपर देने में क्या दिक्कत। होपफुली मेरी बातें आपको काफ़ी अच्छे तरीके से समझ में आया होगा मेरे प्यारे बच्चों। तो अपन आज के लिए इतना ही रखेंगे, फिर मिलेंगे नेक्स्ट डे और मिल करके आपके रिमेनिंग कॉन्सेप्ट को भी अपन, ठीक है बेटा। सो आज के लिए इतना ही रखते हैं। And please do like this session, share this session among your all the friends, subscribe this channel, hit the bell icon, and, uh, please do comment if this method is useful for you. So please do comment. फिर मिलते हैं प्यारे बच्चों अगले session के साथ। सो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Thank you and, uh, all the best.